मूवी का स्टार्ट एक लड़के की शिप की पेंटिंग से होता है, जो एक बहुत बड़ी दीवार पे एक पेंट कटर से कर रहा था। एक डॉक्टर एक ऑफिसर से कहता है कि ये मर जाएगा, इसे रोक लो, मगर वो ऐसा नहीं करता। तभी वो लड़का गिरकर मर जाता है। दिखाया जाता है कि वो ऑफिसर किसी को ढूंढ रहा है। फिर एक तेरह साल के बच्चे Michele Silenzi को दिखाया जाता है, जो साइकिल पे जा रहा था। उसे एक शॉप पे स्पाइडरमैन का costume नजर आता है। वो उसे लेने की ट्राई करता है, मगर शॉप क्लोज हो गई थी। तभी उसे एक Stella नाम की लड़की की आवाज आती है, जो अपनी दोस्त से पूछ रही थी कि क्या वो पार्टी में आ रही है। फिर वो स्कूल जाता है, जहां वो Stella की वीडियोस बना रहा था। टीचर मिशेल के हाथ में फोन देख लेती है। तभी वहां एक पुलिस ऑफिसर जोवाना सिलेंजी आती है और पूछती है कि क्या किसी ने मार्टिनो ब्रेचियल को देखा है। मार्टिनो घर से गायब हो गया था। क्लास में किसी को कुछ नहीं पता था। वो इंस्पेक्टर मिशेल की मदर थी। वो उसे लंच देती है तो सब उस पे हंसने लगते हैं। उसके जाने के बाद मिशेल की नोज से ब्लड निकलने लगता है और वो वॉशरूम जाता है। वहाँ कसाडियो भी आ जाता है और उसे बहुत तंग करता है। वो उसके पैसे ले लेते हैं। यहाँ पता चलता है कि मिशेल के फादर नहीं हैं और कसाडियो के फादर जेल में हैं, जो कल फ्री होने वाले हैं। वो पेंट गन से मिशेल को शूट करता है और वो गिर जाता है। वो उसे तंग करता है और सब हंसने लगते हैं। वो घर जाकर Stella की फेसबुक आईडी देखता है। तभी उसकी बहन आ जाती है। वो एक लीवर नीचे करती है और एक कबर्ड नीचे आ जाती है। वो एक बेड था। मिशेल उसे कहता है कि यहाँ उसके दोस्त सोते हैं। कैंडला कहती है कि उसके तो कोई दोस्त नहीं है। फिर दिखाया जाता है कि वो एक costume शॉप पे गया है और वहाँ उसे एक Chinese superhero का costume दिया जाता है, जो उसे पसंद नहीं आता, मगर उसके पास बस वही खरीदने के पैसे थे। वो शॉप के लड़के को पूछता है कि इसकी क्या पावर्स हैं, तो वो कहता है कि उसे जल्दी ही पता चल जाएगा। सीन्स बदलते हैं और मार्टिनो की वीडियो आती है, जिसमें वो कहता है कि वो जल्दी वापस आ जाएगा और वो अपनी मर्जी से गया है। जियोवाना को ये अजीब लगता है और वो कहती है कि वो इन्वेस्टिगेट करेगी। फिर वो घर आती है जहां मिशेल तैयार बैठा था, मगर उदास था क्योंकि उसे लगता था कि सब उसका मजाक उड़ाएंगे। उसकी मदर उसे कहती है कि वो अच्छा लग रहा है। यहाँ पता चलता है कि मिशेल के फादर भी कॉप थे और लोगों को बचाते हुए वो मर गए। वो पार्टी में जाता है जहाँ कसाडियो और ब्रांडो वॉल भी उसकी वीडियो सबको दिखाते हैं जो उसने Stella की बनाई हुई थी। Stella उससे पूछती है कि क्या वाकई उसने ये किया है। मिशेल वहाँ से भागता है और वॉशरूम में छुप जाता है। बाकी सब भी उसके पीछे जाते हैं। वो अंदर कहता है कि वो गायब हो जाए और नीचे जंप कर देता है। सुबह वो उठता है और मिरर में दिखाया जाता है कि वो गायब हो चुका था। ये बात उसे भी नहीं पता थी। उसकी मदर रूम में आती है मगर उसे भी नहीं पता चलता, सिर्फ उसके डॉग को वो फील हो रहा था। वो स्कूल जाता है और वहाँ वो टीचर पे कसाडियो की पेंट गन से शूट करता है। उसे बहुत गुस्सा आता है और वो क्लास छोड़कर चली जाती है। फिर वो कसाडियो के फ्रेंड वॉल्पी के पास जाता है जो टेनिस खेल रहा था। वो उसे तंग करता है और वो मैच नहीं खेल पाता।
उसका फादर उस पर बहुत गुस्सा करता है और उसे कहता है कि अब वो खुद घर जाए। वो उसे बहुत डराता है और वो भाग जाता है। फिर कसाडियो को दिखाया जाता है, जिसे उसका फादर बहुत डांट रहा था। वो उसे कार में बिठाकर घर ले जाता है। फिर वो Stella को जाते हुए देखता है तो वो उसका पीछा करते हुए गर्ल्स रूम में पहुंच जाता है। वहाँ वो विजिबल हो जाता है, मगर उसके कपड़े नहीं थे। सब उसे देखकर चिल्लाने लगते हैं और उसकी मदर आती है और उसे समझाती है कि ये सब गलत है, वो ऐसे गर्ल्स को इम्प्रेस नहीं कर सकता। अगले दिन एक पुलिस साइकोलॉजिस्ट जॉर्जिया आता है और उन सबको कहता है, अकेला और लूजर फील करना ठीक है। क्लास की गर्ल्स उसे तंग करती हैं। तभी वो इनविजिबल होने लगता है। वो बेल बजाते ही वहाँ से भाग जाता है। वो जाता है और उसके रूम में कैंडिला थी। वो उसे बाहर जाने का कहता है, मगर वो वहीं रहती है। मिशेल को ये नहीं पता था। वो अपना हैट और हुड उतारता है तो कैंडिला चीखने लगती है। मिशेल उसे सारी स्टोरी बताता है। वो उसे कहती है कि वो superhero है और सबकी हेल्प कर सकता है। सीन्स बदलते हैं और दिखाया जाता है कि जॉर्जिया वहाँ न्यू आया था ताकि और बच्चे गायब होने की वजह से दौड़ सकें और उन्हें बचा सकें। पुलिस ऑफिसर को लगता है कि ये सब बच्चे ही कर रहे हैं। मिशेल अपने रूम में बैठा था। अचानक उसे उसकी मदर की आवाज आती है और वो ड्रेस उतार लेता है, जिसकी वजह से वो इनविजिबल हो जाता है। उसकी मदर उसे ढूंढती है मगर वो उसे नहीं मिलता। फिर उसकी मदर की कॉल आती है और वो कहती है कि वो मिशेल की वजह से बहुत अपसेट है और यहाँ मिशेल को पता चलता है कि वो एडॉप्टेड है। उसे बहुत गुस्सा आता है और वो बाहर एक ग्राउंड में झूले पे बैठ जाता है। झूला जोर जोर से हिल रहा था। वहाँ Stella आ जाती है और ये सब देखती है। वो उसके साथ वाले झूले पे बैठ जाती है और उससे पूछती है कि वो कौन है। मिशेल सैंड पे एक फेस बना देता है। वो उससे पूछता है कि क्या उसे उससे डर नहीं लगता। वो कहती है कि नहीं, उसकी मदर ने उसे अनजान लोगों से बात करने से मना किया है, लेकिन वो तो नजर ही नहीं आता। फिर Stella की ट्रेनिंग का टाइम हो जाता है और वो चली जाती है। मिशेल वहाँ एक ब्लाइंड मैन को देखता है जो उसे ही देख रहा था। अगले दिन वो स्कूल में Stella से मिलता है और उसे सॉरी कहता है। Stella मान जाती है और स्माइली फेस बनाती है। मिशेल उसके घर इनविजिबल होकर जाता है और वो बातें करते हैं। Stella उससे उसका नाम पूछती है मगर वो नहीं बताता और चला जाता है। कैंडिला उसे कहती है कि उसे बता देना चाहिए था। वो बहुत सोचता है। फिर Stella को दिखाया जाता है जो बैले डांस सीख रही थी। मिशेल उससे मिलने जा रहा था। Stella की ट्रेनर कॉफी के लिए जाती है और तभी वहाँ एक आदमी आकर उसे डार्ट मारता है, जिससे वो बेहोश हो जाती है। वो उसे उठाकर ले जा रहा था। मिशेल ये देख लेता है। वो उसे रोकने की बहुत कोशिश करता है और उसके हाथ पे काटता है, मगर वो Stella को लेकर भाग जाता है। वहाँ पुलिस आ जाती है और मिशेल की मदर भी उसे घर ले जाती है। सीन्स बदलते हैं और Stella को दिखाया जाता है। कुछ डॉक्टर्स उसे चेक करते हैं और कहते हैं ये भी वो नहीं है, उसे ढूंढना होगा। और दिखाया जाता है मिशेल costume ढूंढती है मगर वो उसे वॉशिंग मशीन में मिलता है जो छोटा हो गया था।
मिशेल अब वो नहीं पहन सकता था। वो कैंडला को वो पहनने को कहता है, मगर वो इनविजिबल नहीं होती। फिर उसकी मदर घर आ जाती है और मिशेल उस पे बहुत गुस्सा करता है कि उसने वो costume क्यों वॉश किया। उसकी मदर उसे समझाती है, मगर वो बहुत गुस्सा करता है और कहता है कि वो जानता है कि वो उसकी मदर नहीं है। उसके गुस्से की वजह से शीशा खुद ही टूट जाता है। वो वहाँ से चला जाता है। वहाँ डॉक्टर Stella को एक जगह बंद कर देते हैं, जहाँ मार्टिनो और वॉल्पी भी थे। वो सारे एक दूसरे से मिलते हैं। वो कहती है, इसका मतलब ये हुआ कि तुम लोग घर से नहीं भागे। मिशेल समंदर के पास जाता है और तभी वहाँ एक आदमी आता है, जिसका नाम आंद्री था। वो उसे कहता है कि उसने तुम्हारी दोस्त को किडनैप नहीं किया। आंद्री उसका फादर था। मिशेल नहीं मानता, मगर वो कहता है कि ऐसा उसे बताया गया है। वो उसे कहता है कि वो रशिया में पैदा हुआ था। वो नॉर्मल लाइफ गुजार रहा था। एक दिन अटैक हो गया और सब बदल गया। कुछ बीमार हो गए और कुछ लोगों के डीएनए चेंज हो गए और उनके पास पावर्स आ गईं। आर्मी ने उनको पकड़ लिया और उन पे सालों टेस्ट किया। कोई उड़ सकता था और कोई देखकर चीजों को हिला सकता था। उनका एक लीडर डिवीजन था। आंद्री भी उनमें से एक था। वो सबसे ज्यादा पावरफुल था क्योंकि वो माइंड्स पढ़ सकता था। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि वो सब बीमार हो रहे थे और कोई भी अपनी जनरेशन आगे नहीं बढ़ा सकता था। सिर्फ आंद्री और एक लड़की येलेना अपनी जनरेशन बढ़ा सकती थी। वो दोनों एक दूसरे को पसंद करने लग गए थे। उनका बेबी मिशेल था। वो उसे लेकर भाग गए। येलेना उन्हें रोकने के लिए रुक गई, मगर वो मारी गई। आंद्रे मिशेल को लेकर यूरोप ले गया। उसने उसके लिए घर ढूंढा जो जेवाना का घर था, क्योंकि उसने उसका माइंड पढ़ लिया था और वो अच्छी थी। मिशेल उससे पूछता है कि क्या वो सबके माइंड्स पढ़ लेता है, जिस पे वो कहता है कि सिर्फ उनके जो उनके पास रहते हैं। जैसे एक फिशरमैन ये सोच रहा है कि वो पुलिस को कॉल करे या नहीं। सीन्स बदलते हैं और जुवाना को दिखाया जाता है, जो पुलिस साइकोलॉजिस्ट से कहती है कि मिशेल उसका बेटा नहीं है और पता नहीं ये बात उसे कैसे पता चल गई है। मिशेल कहता है कि उसे costume ने पावर्स दी हैं, मगर आंद्रे उसे समझाता है और कहता है कि वो सीख जाएगा। वो फिशरमैन के माइंड में मेमोरी इरेज कर देता है और अब उसे मिशेल और आंद्रे का याद नहीं था। वो उसे कहता है कि अगर वो ड्रेस के बगैर फिरेगा तो वो बीमार हो जाएगा। उसकी मदर को भी यही इशू था, इसलिए उन्होंने एक सूट बना लिया जो पावर्स के साथ मिलकर काम करता है। वहाँ से बना था जिसका मतलब स्पेशल है। वो कहता है कि यहाँ से चले जाओ क्योंकि डिवीजन को पता है कि वो यहाँ है। वहाँ पुलिस आ जाती है, मगर फिशरमैन को कुछ भी याद नहीं था। वहाँ जॉर्जिया साइकोलॉजिस्ट भी था। उनकी मदर कहती है कि उसे हॉस्पिटल जाना है तो वो खुद ही घर जाए। वहाँ खड़ा जॉर्जिया जियोवाना को कहता है कि मिशेल को घर छोड़ दे। घर जाकर वो उसके लिए टी बनाता है। मिशेल अपने रूम में चला जाता है और अपने फादर का दिया हुआ costume देखता है और उसे पहन लेता है। जॉर्जिया वहाँ आ जाता है। वो मिलकर टी पीते हैं। वो मिशेल को बिस्किट्स देता है। मिशेल उसके हाथ पे अपने काटने का निशान देखता है और समझ जाता है।
है कि उसने ही बच्चों को किडनैप किया है। वो वहाँ से भागता है, मगर सारे डोर्स बंद थे। वो कहता है, अगर उसने पुलिस को फोन किया तो उसके फ्रेंड्स भी मारे जाएंगे। मिशेल किचन में जाता है और गायब हो जाता है। वो जॉर्जिया को नाइफ्स मारता है, मगर वो बच जाता है। वो फ्लावर ले लेता है और जगह जगह फेंकता है, जिससे मिशेल का पता चल जाता है। वो उसके रूम में उसके पीछे जाता है और उसे कहता है कि वो उसे सब सिखा देगा, मगर मिशेल बहुत चालाकी से वहाँ से भाग जाता है और रास्ते में उसे कसाडियो मिलता है। वो उससे कहता है कि बाइक चलाओ और वो वहाँ से चले जाते हैं। कसाडियो को बहुत गुस्सा आता है। वो उसे मारने लगता है, मगर मिशेल गायब था। मिशेल खुद को शो करता है और कसाडियो बहुत हैरान हो जाता है। वहाँ जियोवाना घर आकर उसका हाल देखकर बहुत अपसेट हो जाती है। तभी वहाँ आंद्रे भी आ जाता है। फिर बच्चों को दिखाया जाता है, जहाँ Stella, वॉल्पी और मार्टिनो एक दूसरे की हेल्प से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। Stella बाहर आ जाती है और कहीं छुप जाती है। वहाँ उसे एक व्हील चेयर भी ओल्ड मैन भी नजर आता है। मिशेल कसाडियो को साइकोलॉजिस्ट को सब कुछ बता देता है। वो कहता है कि वो भी साइकोलॉजिस्ट के पास जाता है क्योंकि उसे ADHD है। ADHD एक साइकोलॉजिकल बीमारी है जिसका मतलब attention deficit hyper activity disorder है। मिशेल कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है। कसाडियो उससे पूछता है कि उसे कैसे पता, मगर वो बात को टाल देता है। कसाडियो को भी साइकोलॉजिस्ट पे बहुत गुस्सा आता है और वो अपनी न्यू पिन बॉल गन्स निकालता है जो 300 फीट तक एम लगा सकती हैं। फिर Stella को दिखाया जाता है जो बहुत ही अमेजिंगली सारे गार्ड से बचकर टावर पर चढ़ जाती है। वो वहाँ एक लाइट पे एक स्माइली बनाती है और लाइट ऑन कर देती है, जिसे मिशेल देख लेता है और समझ जाता है कि ये Stella ने किया है। वो कसाडियो को लेकर वहाँ जाता है। Stella पकड़ी गई है और उसे बंद कर दिया। कसाडियो कहता है कि वो बाहर संभाल लेगा, वो सबको बचा ले। मिशेल गायब हो जाता है। वो अंदर जाता है और मेन ऑफिस चला जाता है जहाँ वही साइकोलॉजिस्ट था। वो स्क्रीन पे आंद्रे और जियोवाना को देखता है जो मिशेल को ही ढूंढ रहे थे। जरा सा शोर होता है और वो समझ जाता है कि यहाँ कोई है। वो कहता है कि उसे उसके पास ले जाओ। मिशेल इस बात पे ध्यान नहीं देता और Stella को बचाने चला जाता है। वो बाकी सबको भी बचा लेता है। वो जाने लगते हैं, तभी Stella कहती है कि उन्हें एक ओल्ड मैन को भी बचाना है। वो उसे एक जगह ले जाती है जहाँ बाकी सब मिशेल को पकड़ लेते हैं और व्हील चेयर वाला ओल्ड मैन भी वहीं था। वो Stella को बेहोश कर लेता है और कहता है कि वो माइंड्स में जा सकता है, वो किसी को भी कंट्रोल कर सकता है। उसने Stella को भी कंट्रोल किया था और साइकोलॉजिस्ट को भी। मिशेल गायब हो जाता है और उन्हें मारता है, मगर जब वो Stella के सर पे गन रखते हैं तो वो सामने आ जाता है। वहाँ जियोवाना कसाडियो से मिलती है। वो उसे सब बता देता है। आंद्रे कहता है कि मिशेल यहाँ नहीं है क्योंकि ये जगह तबाह होने वाली है। तभी वो वहाँ मार्टिनो और वॉल्पी को देखती है। वो उसे बचा लेते हैं और मिशेल और Stella को पूछते हैं। वो बताते हैं कि वो अंदर ही हैं। जियोवाना और आंद्रे अंदर जाते हैं और साइकोलॉजिस्ट को भी बचाकर बाहर ले जाते हैं और अचानक सारी बिल्डिंग में ब्लास्ट हो जाता है। ओल्ड मैन मिशेल को कहता है कि नॉर्मल लोगों की कोई जिंदगी नहीं, उसकी मदर जिंदा है और उसका वेट कर रही है। मिशेल चुप रहता है। जब वो Stella को एक सबमरीन में बंद करके पानी के ऊपर भेजने लगते हैं तो मिशेल अपनी सारी पावर्स यूज करके सबकी बहुत पिटाई करता है और गैस टैंकर ओपन करके वहाँ से सबमरीन में चला जाता है। वो पानी के ऊपर आते हैं और सब मीडिया और पुलिस उन्हें देखती है। सब बहुत खुश थे। मिशेल को आंद्रे नजर आता है। वो उसके पास जाता है जो उसे बताता है कि वो सबकी मेमोरी गायब कर देगा और यहाँ से चला जाएगा। वो ऐसा ही करता है। अगले दिन किसी को कुछ याद नहीं था। बच्चों को बचाने का सारा क्रेडिट जुवाना को दिया जाता है। वो बहुत खुश थी। स्कूल में उन सब के मिलने की खुशी में पार्टी थी। सब वहाँ जाते हैं। अब मिशेल को सब कुछ हैंडल करना आ गया था और वो बाकी लड़कों से बुली नहीं होता था। वो और Stella फिर अच्छे दोस्त बन जाते हैं। फिर रशियन आर्मी का सोल्जर दिखाया जाता है और वहाँ की जनरल येलेना थी। ये वही येलेना थी जो मिशेल की मदर थी। और यहाँ एक और बात पता चलती है कि मिशेल की एक बहन भी थी जिसका नाम नताशा था। आंद्रे ने उसे बैग में रखा हुआ था, इसलिए किसी को भी उसका नहीं पता था। वो ये सब याद कर रहे थे और यही मूवी एंड हो जाती है।